Hey what's up guys, welcome back to our channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आप एक वेब डिज़ाइनर या फ्रंट एंड डेवलपर बनने का सोच रहे हो तो आपको कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज़ का पता होना ज़रूरी है। फर्स्टली मैं ये वाली चीज़ यार क्लियर कर देता हूँ कि जो एक फ्रंट एंड डेवलपर या जो हम वेब डिज़ाइनर वर्ड बोलते हैं वो ज़्यादा उनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, वो एक ही पोजीशन होती है यार। जैसे अगर आप इंडिया की बात करें, मेजोरिटी ऑफ कंपनी की बात करें तो जो पोजीशन वेब डिज़ाइनर की रहती है वही यार वहाँ पर फ्रंट एंड भी डेवलप करता है। जो कि हम बेसिक यार स्टार्टअप की बात करें तो अगर आप किसी स्टार्टअप में जा रहे हो एंड आपका रोल एक वेब डिज़ाइनर का है तो मैक्सिमम टाइम यार ऐसा ही होगा कि आप ही वेबसाइट का डिज़ाइन क्लाइंट को दिखाओगे एंड उस पर काम भी आप ही करोगे, फ्रंट एंड जो क्रिएट करोगे वो आप ही करोगे। सो बात आ जाती है यार टेक्नोलॉजीज पे कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज का पता होना आपको कंपलसरी है। तो फर्स्टली यार यहाँ पे आ जाता है हमारा HTML। HTML यार यहाँ पे हमारा स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, वेबसाइट कैसे बनती है, क्या स्ट्रक्चर रहता है वेबसाइट का, हेडर कहाँ पे रहता है, फुटर कहाँ पे रहता है, या नेविगेशन कहाँ पे होता है, ये सारी चीज़ें हमारे HTML handle करता है। सेकंड चीज़ यार यहाँ पे आ जाती है हमारी CSS। CSS यार यहाँ पे हमारी कास्केडिंग स्टाइल शीट है, जो हमने HTML की हेल्प से स्ट्रक्चर क्रिएट किया था उस पर जो डिज़ाइन करने का काम करता है वो हमारा CSS करता है कि कलर कॉम्बिनेशन कैसा होना चाहिए या होवर करने पे बटन का कलर चेंज कैसे होता है, वो कैसे होना चाहिए, वो सारी चीज़ें कलर का काम है वो हमारा CSS करता है। एंड थर्ड वन यार हमारा आ जाता है JavaScript। JavaScript यार हमारी फंक्शनैलिटी का काम करता है कि कौन से बटन पे क्लिक करने पे पॉपअप कैसा ओपन होना चाहिए, या हम अंदर पेज पे जा रहे हैं तो कौन सा पेज ओपन होना चाहिए, या जो भी फंक्शनैलिटी का काम होता है वो JavaScript का यहाँ पे रोल होता है। सो बेसिक एग्जांपल से लेके चले यार, जैसे एक ह्यूमन स्ट्रक्चर है, जो स्केलेटन ह्यूमन का होता है वो HTML आप मान के चलो, एंड जो ह्यूमन का कलर है, हेयर कलर है, वियर्ड उसने कैसे सेट कर रखी है, अब वो काम होता है CSS का कि उस पर कलर या उसमें स्टाइल करना। एंड जो JavaScript या जैसे यार हम सोचने का काम करते हैं या जो देखने का काम करते हैं वो एक फंक्शनैलिटी का काम है जो कि JavaScript यहाँ पे हमारी हैंडल कर रहा होता है। सो I hope यार आपको ये क्लियर हुआ होगा कि अगर आप एक वेब डिजाइनर या फ्रंट एंड की पोजीशन पे जाने का सोच रहे हो तो ये तीन टेक्नोलॉजी तो आना यार आपके लिए कंपलसरी है, जहाँ पे HTML and CSS तो हाई प्रेफरेंस रहती है एंड JavaScript का आपको थोड़ा थोड़ा नॉलेज है, कैसे स्लाइडर कैसे वर्क करता है, क्राउजल कैसे चलता है, वो वाली चीज़ें हमारी JavaScript handle करता है। जैसे बटन पे क्लिक करने पे पॉपअप कैसे आता है, या जैसे हमने बटन पे क्लिक किया तो साइड से कोई इमेज स्लाइड होके आई वो कैसे आती है, वो JavaScript हमारा हैंडल करता है। अब ये तीन चीजें तो हो गई। इसके बाद यार एक CSS की लाइब्रेरी है बूटस्ट्रैप। बूटस्ट्रैप का भी आना आपको कंपलसरी है, क्योंकि देखो यार जो CSS है वो एक स्टाइल शीट है, वहाँ पे हमें ऐसा नहीं है कुछ प्री डिफाइंड मिल रहा है, कुछ कोड हमें मिल रहा है, बट बूटस्ट्रैप में हमें CSS developer ने करके रखी है, वहाँ पे हमें बस क्लासेज का यूज करना है, जो कोड रहता है वो ऑलरेडी वो कर चुके होते हैं, बस हमें क्लासेज या जो ID रहती है उनका पता होना चाहिए। एंड बूटस्ट्रैप में यार हमें JavaScript का भी रोल मिलता है कि JavaScript में जैसे पॉपअप रहते हैं वो कैसे यूज होते हैं, या नेविगेशन में फ़ोन रिस्पॉन्सिव में जो नेविगेशन होता है वो कैसे दिखना चाहिए, वो हमें सारा कुछ बूटस्ट्रैप यहाँ पे प्रोवाइड करता है। फिर उसके बाद यार हमारे आ जाते हैं डिजाइनिंग वाला पार्ट कि आपको फोटोशॉप आना चाहिए, आपको कैनवा आना चाहिए, इलस्ट्रेशन आपको आता है तो प्लस पॉइंट है, तो ये टेक्नोलॉजी आपको आनी चाहिए। अब बात आ जाती है कि आपको HTML कितना आना चाहिए। ऐसा नहीं है यार आपको HTML अगर आप कर रहे हो तो आपको एक महीना या 2 महीने आप HTML पे दे रहे हो। नॉर्मल 10 से 15 दिन आप HTML पढ़ो। मेन होते हैं यार उसके टैग्स। अगर आपको उसके टैग्स के बारे में पता चल गया, हेडिंग टैग कैसे यूज करते हैं या पैराग्राफ टैग क्या रहता है, स्पैन टैग क्या होता है, वो वाली चीज़ें आपको क्लियर है, फिर आप स्विच कर सकते हो CSS पे। अब CSS भी आपको यहाँ पे 100% करने की नीड नहीं है। यहाँ पे आपको पोजीशन के बारे में पता होना चाहिए, आपको कलर्स के बारे में, टेक्स्ट अलाइन हम कैसे देते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप CSS में करोगे, then आप JavaScript में स्विच कर सकते हो। थोड़ी थोड़ी चीज़ें जैसे आपको आ गई, फिर आप प्रैक्टिस कर सकते हो कि एक वेबसाइट का डिज़ाइन कैसे होता है। आप फेसबुक वाला डिज़ाइन अपने एंड से बना पा रहे हो तो आप एक वेब डेवलपर आप कंपनी में जा सकते हो, अपने रिज्यूमे में वो वाले प्रोजेक्ट को मेंशन कर सकते हो कि मैंने इस वाले प्रोजेक्ट पे वर्क किया है। सो I hope यार आपको क्लियर हुआ होगा कि आप एक वेब डिजाइनर या फ्रंट एंड डेवलपर बनने का सोच रहे हो तो आपको कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज का पता होना जरूरी है, जिसमें से HTML, CSS, JavaScript ये तीन टेक्नोलॉजीज तो आपको पता होना ही चाहिए। प्लस डिजाइनिंग वाले पार्ट में आपको फोटोशॉप आना चाहिए, कैनवा आना चाहिए, इलस्ट्रेशन आना चाहिए। प्लस जैसे गूगल पे यार ऑलरेडी लोगों ने सॉफ्टवेयर बना रखे होते हैं जहाँ पे हम लीनियर ग्रेडियंट जो कलर रहते हैं या बॉक्स शेडो रहती है वो ऑलरेडी वहाँ पे प्री डिफाइंड होती है। होप करता हूँ यार आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.